हेलो एवरीवन, आज है सेवन्थ नवंबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Nykaa के बारे में। देखिए, एक सौ पचास रुपये के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है और कुछ दिनों में अगर हम देखें तो इसने अटेम्प्ट करा है, पिछले दो दिनों में अटेम्प्ट करा है तेज़ी दिखाने का, क्योंकि नंबर्स आए थे इनके और नंबर अच्छे थे और जिसके चलते एक सौ चालीस से एक सौ पचास पर दो ही दिनों में ये चला गया। लेकिन अगर आप ग्राफ देखोगे तो पहले एक सौ पचास से गिरकर एक सौ चालीस पर आया, ये आया भी था और कुछ टाइम इसने वहाँ पर बिताया और नंबर के बाद तेज़ी दिखाई, जो कि अच्छे नंबर्स थे। लेकिन पिछले एक साल का अगर हम ग्राफ भी देखें तब भैया डिजास्टर्स भी यहाँ पर देखने को मिले हैं। जब भी इसने कोशिश करी है तेज़ी दिखाने की और ख़ास करके एक सौ पचास रुपये का जो लेवल है वो रेजिस्टेंस के तौर पर अभी यहाँ पर काम कर रहा है। इससे पहले भी तेज़ी दिखाई, एक सौ पचास पे गया वापस गिरा, एक सौ पचास पे गया वापस गिरा, एक सौ पचास पे गया वापस गिरा, अब वापस वहीं पे पहुंच चुका है। बातचीत करेंगे वीडियो में कि भैया कंपनी का जो पोजीशन है अभी वो किस तरीके से है, वैल्यूएशन सस्ते हैं महंगे हैं क्या है, उसके बारे में बात करें। उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो देखिए, एक साल में तो गिरावट ही है, इवन अगर आप लिस्टिंग से लेकर अब तक देखोगे तब भी गिरावट है और ये ऊपर उठ ही नहीं पाया है। अगर अटेम्प्ट भी करा है ना इसने, ये गिरा है। कहीं ना कहीं एक सौ बीस रुपये के लेवल से सपोर्ट मिल जाता है और एक सौ पचास रुपये के लेवल पर रेजिस्टेंस आ जाता है जहां से ये गिरता है। देखना होगा कि इस बार एक सौ पचास का लेवल ये तोड़कर ब्रेकआउट दिखाने में कामयाब हो भी पाता है कि नहीं, या वापस वही होगा जो हर बार हुआ है। तेज़ी की सबसे बड़ी वजह इनके नतीजे हैं। नतीजे आने के बाद एक बड़ी रफ्तार हमने Nykaa के शेयर में देखी। इतना ही नहीं, वॉल्यूम्स भी बड़ी क्वांटिटी में है, दो करोड़ से भी ज़्यादा की क्वांटिटी में शेयर्स अभी यहाँ पर ट्रेड होते नज़र आ रहे हैं। इतना ही नहीं, अगर देखा जाए Nykaa को लेकर तो भैया नंबर्स तो डेफिनेटली उतने अच्छे नहीं, लेकिन मतलब अच्छे थे, लेकिन यहाँ पर इन इनसाइडर ट्रांजैक्शन समरी अगर आप देखोगे ना तो भाई साहब बिकवाली के हैं, बिकवाली के हैं। पिछले महीने भी अगर आप देखो अक्टूबर में, तो जो कंपनी के जो इनसाइडर्स थे वो लगातार अपने शेयर्स को बेच रहे हैं। एक सौ पचास रुपये के आसपास गया, बिकवाली शुरू, पच्चीस हज़ार शेयर बेचे छः अक्टूबर को। यहाँ पर तीन अक्टूबर को आठ हज़ार सात सौ शेयर्स बेचे गए, सिक्सटी एट थाउजेंड शेयर्स बेचे गए, दस हज़ार शेयर्स बेचे गए, पच्चीस हज़ार शेयर्स बेचे गए। तो बिकवाली यहाँ पर ज़्यादा देखने को मिल रही है और यही एक सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट भी है यहाँ पर कि भैया खरीदारी नहीं बिकवाली ज़्यादा है। अगर Nykaa को लेकर देखा जाए तो इसका जो कह सकते हैं कि वैल्यूएशन के हिसाब से देखा जाए तो भाई साहब महंगा है ये। अगर हम आज के मामा अर्थ का 1700 का पीई को अगर हम क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं तो मामा अर्थ मतलब Nykaa का भी जो पी रेशो है वो तो 2106 का पी है इसका, ये और भी ज़्यादा कह सकते हैं कि महंगा है ये। मार्केट कैप इसका 42,000 करोड़ के आसपास का देखने को मिल रहा है। इसका R O E one point forty two percent के आसपास का है। और जहां तक बात करें इंडस्ट्री पी की तो वो 100 का इंडस्ट्री पी है, लेकिन इसका पी रेशियो 2106 का है। तो भाई साहब काफ़ी महंगा है। हालांकि इसके अभी सितंबर के नंबर अच्छे आए। आप देखिए पहले दिसंबर के देखो, हमेशा दिसंबर के नंबर बहुत अच्छे होते हैं क्योंकि फेस्टिवल सीजन होता है तो बिक्री ज़्यादा होती है। तो इस बार के दिसंबर के नंबर और बेहतर होंगे। और जहाँ तक आप देखो सितंबर से दिसंबर में ग्रोथ देखने को मिलता है, लेकिन वापस से मार्च में डिक्लाइन आया, जून में तेज़ी आई और जून में तेज़ी जो ये जो फेस्टिवल सीजन वगैरह, अभी सितंबर भी फेस्टिवल सीजन ही हो, ही होता है यहाँ पर। अभी तो और बड़ा फेस्टिवल जो सीज़न है वो दिसंबर में भी होगा। तो यहाँ पर ग्रोथ है रेवेन्यू वाइज। प्रॉफिट वाइज देखोगे तो और अच्छा ग्रोथ आपको नजर आएगा। इससे पहले दिसंबर में भी अच्छा था, पिछले साल नाइन पॉइंट ट्वेंटी करोड़ का था, बाद में फॉल आया 4 करोड़ 28 लाख के आसपास रहा, बढ़ा, और अभी लास्ट सितंबर में 9 करोड़ 30 लाख के आसपास का इनका प्रॉफिट हुआ है, जो कि अच्छा प्रॉफिट है, ख़राब प्रॉफिट नहीं है। और यही वजह है कि 140 का शेयर दो दिनों में 150 पे चला गया, लेकिन 150 रुपये का जो लेवल है वो एक रेजिस्टेंस वाला लेवल है, समझिएगा इस चीज़ को, ठीक है, उस चीज़ को समझिएगा। और जहाँ तक बात करी जाए Nykaa में शेयर होल्डिंग पैटर्न की, देखिए प्रमोटर 52.26% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं, रिटेल यहाँ पर आते हैं 23.89% की होल्डिंग पर आते हैं रिटेल इन्वेस्टर्स। यहाँ पर म्यूचुअल फंड 10.62% पर है, एफ आईज 9.84% पर है और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस यहाँ पर 3.39% पर है। तो भाई साहब म्यूचुअल फंड्स और एफ आईज बड़ी क्वांटिटी में है, लेकिन अगर मैं इसको कंपेयर करूंगा दिसंबर के से तो यहाँ पर एफ आईज की जो होल्डिंग थी वो एक्चुअली में घटी है और म्यूचुअल फंड्स की जो होल्डिंग है वो यहाँ पर बढ़ी है। अगर आप देखोगे तो भाई साहब हाँ, एफ आईज की होल्डिंग ज़्यादा थी, म्यूचुअल फंड्स की कम थी, तो म्यूचुअल फंड्स ने खरीदा, एफ आईज ने यहाँ पर बेचा है। डोमेस्टिक अगर आप देखोगे तो वो ऑलमोस्ट जहाँ थे वहीं पर है, लेकिन रिटेल ने भी, भी यहाँ पर बिकवाली करी है, 26.43 से घटकर 23.89 पर आए हैं रिटेल इन्वेस्टर्स। तो देखिए ओवरऑल Nykaa का शेयर भी मुझे लगता है कि उतना ज़्यादा पॉजिटिव तो मैं नहीं हूँ खास करके इस तरीके के वैल्यूएशन के ऊपर, लेकिन हाँ इसका दिसंबर क्वार्टर अच्छा हो सकता है, तो अगर आपके पास है तो आप इसको यहाँ पर कैरी कर सकते हैं। लेकिन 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 फ्रेश बाइंग की मैं सलाह यहाँ पर नहीं दूंगा Nykaa के शेयर में, क्योंकि यार मुझे लगता है कि दिक्कत यह है कि महंगे वैल्यूएशन के ऊपर तो है ही, और दूसरी बड़ी बात कंपटीशन आने वाले टाइम में बहुत ज़्यादा यहाँ पर बढ़ने वाली है। रिलायंस और टाटा भैया डेफिनेटली यहाँ पर और बड़े पैमाने पर अपने आप को भी, भी प्रेजेंट करने की कोशिश करेंगे। Nykaa डेफिनेटली ऑनलाइन में Nykaa अच्छा कर रहा है, लेकिन ऑफलाइन में इनको सबसे बड़ी कंपटीशन रिलायंस से होने वाली है, टाटा से होने वाली है, तो वहाँ पे इनके लिए प्रॉब्लम डेफिनेटली क्रिएट होने वाली है। तो अभी के लिए तो मैं इसको अवॉइड करना ही ज़्यादा पसंद करूँगा मेरे हिसाब से। और एक एटलीस्ट एक सौ पचास रुपये का लेवल एक रेजिस्टेंस वाला लेवल ज़रूर है, तो वो भी देखना हो कि वो इसको ब्रीच कर पाते हैं कि नहीं। तो अवॉइड करिए, वेट एंड वॉच, सिंपल सी बात है। और अगर आपके पास है तो एटलीस्ट आप इसको दिसंबर जनवरी तक कैरी कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, लेकिन एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ कैरी करिएगा या इसको। और लॉन्ग टर्म का आउटलुक मुझे अभी तो उतना बेटर नहीं लग रहा है, ये मेरा मानना है। बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आए हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल अगर पहली बार है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Nykaa के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। Thank you.